A motor car started with a speed of 60 km per hour and a speed is increased by 20 km per hour every 3 hours. How many hours it will take to cover a distance of 470 km? वहती असान कुश्चिन है Motor car initial speed किती है? 60 km per hour एक गंटे में 60 km per hour और speed जो हर तीन गंटे में बढ़ दाती है? कितनी बढ़ती है? 20 km per hour पहले 63 तीन गंटे बाद किती हो गए? 20 km बढ़ती हो गए? 80 हो फिर कितनी हो गए? तीन गंटे में 100 हो गए तो क्या पूछा है कि कितने टाइम लगेगा? 470 km कवर करने में तीन गंटे तक वह 60 km की speed से चली है तो कितना distance कवर कर लिया? 180 ठीक है? और तीन गंटे तक वह 80 की speed से चली ही तो कितना कर लिया? 240 दोनों को add करेंगे कितना आएगा? 420 अभी तक 420 कवर कर लिया? हमें पूछा कितना गया? 470 तो 50 और चाहिए है अब कितनी speed से चल रही है? 100 मतलब 1 hour में 100 km कवर करेंगे तो half hour में कितना करेंगे? 50 km और 50 की तो जल्वरती थी तो मतलब half hour और add कर दीजिए अभी तक कितना hour हुए थै? 336 6 में half hour add कर दीजिए तो 6 1 by 2 और जो है हमारा right answer और जो की option भी है इसी तरह की video देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें